और अब वक्त है सत्य और तथ्य का व्यूअर्स। देश के दो बड़े रेसलर Vinesh Phogat और Bajrang Punia की आज सियासत में एंट्री हो गई। विनेश और Bajrang Punia ने Congress ज्वाइन कर ली ऑफिशियली। बताया जाता है कि rahul gandhi के करीबी माने जाने वाले दीपेंद्र हुड्डा विनेश के ओलंपिक से वापस आने के बाद से ही इस मिशन में जुटे हुए थे, जो आज पूरा हो गया। और अब यह कहा जा रहा है कि विनेश और बजरंग हरियाणा चुनाव के दंगल में उतर सकते हैं, Congress इन्हें टिकट दे सकती है। बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ पहलवानों के आंदोलन में Vinesh Phogat और Bajrang Punia अहम भूमिका में थे और अब बृजभूषण शरण सिंह का एक बड़ा बयान सामने आया है। बृजभूषण सिंह ने अपने ऊपर लगे आरोपों को लेकर Congress पर निशाना साधा है। बृजभूषण शरण सिंह ने कहा है कि जब मेरे खिलाफ आरोप लगाए गए, मैंने तभी बोल दिया था कि यह साजिश Congress पार्टी की है, दीपिंदर हुड्डा और भूपिंदर हुड्डा की है, इन बाप बेटों की है। बृजभूषण शरण ने कहा, मैं पहले भी कह, कह रहा था और आज तो देश कह रहा है कि अब मुझे इस बारे में कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है। वहीं दूसरी ओर BJP नेता अनिल विज ने Vinesh Phogat को लेकर बयान दिया है कि अनिल विज ने कहा है कि अगर Vinesh Phogat देश की बेटी से Congress की बेटी बनना चाहती हैं तो हमें क्यों एतराज होगा। BJP का यह भी आरोप है कि Congress विनेश की लोकप्रियता को भुनाना चाहती है, उनका पॉलिटिकली इस्तेमाल कर रही है। Vinesh Phogat और Bajrang Punia की मुलाकात के बाद Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक्स हैंडल पर कैप्शन में लिखा, चक दे इंडिया और चक दे हरियाणा। यानी इससे साफ है कि विनेश और बजरंग अब Congress के मिशन हरियाणा का एक अहम हिस्सा होने जा रहे हैं। कुछ लोग Congress का इसको मास्टरस्ट्रोक कह रहे हैं, बूस्टर डोज मान रहे हैं। आज एक और आंदोलन की चर्चा भी करनी आवश्यक हो जाती है। रामलीला मैदान में आंदोलन के दौरान अरविंद केजरीवाल ने कहा था कि मैं राजनीति में कभी नहीं आऊंगा, लेकिन क्या हुआ ये आप, मैं और हम सब जानते हैं। यानी राजनीति में कब किसकी कैसे एंट्री हो जाए ये कहा नहीं जा सकता। विनेश ने भी कुछ दिनों पहले बोला था कि पॉलिटिक्स से मेरा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन आज वो एक पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा है, वो देश की एक चैंपियन है, इसमें किसी को कोई एतराज नहीं है, लेकिन राजनीति का वो हिस्सा है। अब ये सबके सामने आ गया है। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।